Hey guys welcome to civil users friends आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं एक और नए प्लॉट का बहुत ही अच्छा डिज़ाइन। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं प्लॉट डिटेल्स की। तो आज का हमारा प्लॉट साइज़ है बत्तीस फीट पाँच इंच बाई तीस फीट, यानी कि ये टोटल प्लॉट नौ सौ बहत्तर पॉइंट पचास वर्ग फुट और एक सौ आठ पॉइंट जीरो पाँच वर्ग गज का है। अगर रोड की बात करें तो इस प्लॉट के नॉर्थ में और वेस्ट में दो साइड में रोड है, बाकी दोनों साउथ में और ईस्ट साइड में अदर्स प्रॉपर्टी है। और घर की मेन एंट्रेंस जो है वो हमें नॉर्थ साइड से देनी है। नेक्स्ट अभी बात करते हैं रिक्वायरमेंट की। तो एज पर क्लाइंट रिक्वायरमेंट हमें इस प्लॉट को three B H K house plan as per vastu design करना है। कैसे ज़रा समझिए। सबसे पहले दो बेडरूम विद अटैच अलमीरा, एक guest room, lobby living, open kitchen, puja room, staircase, store room, toilet और बाइक पार्किंग भी हमें इस प्लॉट में डिजाइन करके देनी है। तो आइए अभी मैं आपको लेके चलता हूँ डायरेक्टली डिज़ाइन पे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, मैंने इस बत्तीस फीट पाँच इंच बाई तीस फीट के प्लॉट में three B H K house plan as per client requirement बहुत ही सुंदर तरीके से डिजाइन किया हुआ है। तो आइए मैं आपको इस प्लान को स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ। तो सबसे पहले चलेंगे हम घर में एंट्री के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में मैंने आठ फुट चौड़ा गेट दिया हुआ है। गेट वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। नेक्स्ट इस गेट से जब आप घर में एंट्री करते हो तो सबसे पहले आपको स्टेयरकेस और पार्किंग मिल जाती है। नौ फीट तीन इंच बाई दस फीट आठ इंच का एक पार्किंग का साइज़ है। और मैं आपको बता दूं फिर से कि यहाँ पे सिर्फ बाइक पार्किंग का प्रोविज़न है, कार पार्किंग का प्रोविज़न नहीं है। नेक्स्ट स्टेयरकेस की बात करें तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में स्टेयरकेस है, वास्तु के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। उसके बाद अगर स्टेयरकेस के साइज़ की बात करें तो तीन फीट तीन इंच चौड़ी हम स्टेयरकेस बनाएंगे। राइजर ट्रेड की बात करें तो साढ़े सात इंच का राइजर यूज़ करेंगे और ट्रेड का साइज दस इंच का यूज़ करेंगे। सेप्टिक टैंक के बारे में अगर बात की जाए तो सेप्टिक टैंक हम यहाँ पे स्टेयरकेस के नीचे ही बनाएंगे नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में, जो कि वास्तु के अकॉर्डिंग बिल्कुल परफेक्ट है। साइज की बात करें सेप्टिक टैंक की तो सात फीट बाई पाँच फीट का हम सेप्टिक टैंक बनाएंगे, जिसकी डेप्थ छः फीट हम यूज़ करेंगे। अभी चलते हैं घर में मेन एंट्री की तरफ। तो साढ़े तीन फुट चौड़े डोर से आप घर में एंट्री करते हो तो सबसे पहले राइट साइड में आपको टॉयलेट मिलता है, पाँच फीट साढ़े चार इंच बाई सात फीट सात इंच का बहुत ही अच्छा साइज है टॉयलेट के लिए। और टॉयलेट आपका नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में वास्तु के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आप देख सकते हो वेंटिलेटर है टॉयलेट में रोशनी के लिए। उसके बाद आप आगे बढ़ते हो तो आपको एक गेस्ट रूम मिलता है दस फीट आठ इंच बाई ग्यारह फीट का साइज अच्छा है गेस्ट रूम का, जिसमें ये विंडो दी गई है वेंटिलेशन के लिए और दो डोर दिए गए हैं गेस्ट रूम में, एक लॉबी साइड से एंट्री के लिए और ये बाहर साइड से एंट्री के लिए भी दिया गया है अननोन गेस्ट वगैरह के लिए। उसके बाद आप गेस्ट रूम से आगे आते हो तो आपको एक बेडरूम मिलता है दस फीट तीन इंच बाई ग्यारह फुट का साइज अच्छा है बेडरूम के लिए, जिसमें विंडो दी गई है वेंटिलेशन के लिए और ये दो फीट चौड़ी एक अटैच अलमीरा है। इस अलमीरा के बराबर में आपको एक पाँच फुट बाई साढ़े चार फुट का पूजा रूम मिलता है, जो कि नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में वास्तु के अकॉर्डिंग सही है। साढ़े तीन फुट चौड़ी हम आर्च यूज़ करेंगे इस पूजा रूम में। नेक्स्ट इस पूजा रूम की अगर वेंटिलेशन की बात करें तो बैक साइड में हमने ओटीएस दिया हुआ है, पाँच फीट बाई दो फीट साढ़े दस इंच का ओटीएस है। इस ओटीएस को हम एज अ वॉश एरिया भी यूज़ करेंगे।
और इस ओटीएस से इस पूजा रूम को और इस किचन को और साथ में लॉबी को भी वेंटिलेशन मिलेगा। अगर लॉबी के साइज़ की बात करें, तेरह फीट दो इंच बाई नौ फीट नौ इंच का लॉबी का साइज़ है। अच्छा साइज़ आपको मिल जाता है इस छोटे से प्लॉट में। नेक्स्ट आप आगे बढ़ते हो तो किचन मिलती है साउथ ईस्ट कॉर्नर में, जो कि वास्तु के अकॉर्डिंग बिल्कुल परफेक्ट है। 11 फुट बाई 7 फुट की किचन है, जिसमें हमने एल शेप की दो फीट चौड़ी स्लैब लगाई गई है। ये गैस और फ्रिज भी आपके वास्तु के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। और अगर यहाँ पे बात की जाए समरसेबल पॉइंट की, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे ओटीएस में ही अपना समरसेबल पॉइंट दे सकते हो, कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट आप आगे बढ़ते हो तो किचन के बराबर में आपको मिलता है एक स्टोर, पाँच फुट दो इंच बाई सात फुट का स्टोर, जिसमें दो फीट चौड़ी स्लैब लगाएंगे। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने डोर स्टोर रूम का लॉबी साइड से दिया हुआ है, आप चाहो तो किचन के साथ में इस स्टोर रूम को अटैच कर सकते हो। नेक्स्ट स्टोर से आप आगे बढ़ते हो तो लॉबी में आपको एक वॉश बेसिन मिल जाती है। उसके बाद आगे बढ़ते हो तो आपको साउथ वेस्ट कॉर्नर में एक मास्टर बेडरूम मिलता है बारह फुट बाई साढ़े नौ फुट का, जो कि वास्तु के अकॉर्डिंग बिल्कुल परफेक्ट है। ये विंडो है इस बेडरूम में वेंटिलेशन के लिए और ये अलमीरा है इस बेडरूम के साथ अटैच। और बेसिकली फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इस वाले बेडरूम को अगर ओल्ड जनरेशन वाले जो कि घर में बड़े लोग हैं वो यूज़ करेंगे तो ज़्यादा वास्तु के अकॉर्डिंग बिल्कुल अच्छी बात होगी। नेक्स्ट अभी आगे बढ़ते हैं तो बात करेंगे रूफ प्रोजेक्शन की। तो दो साइड में रोड होने की वजह से हम यहाँ पे एल शेप का तीन तीन फुट चौड़ा रूफ प्रोजेक्शन बनाएंगे दोनों साइड में। ये तो बात हुई फ्रेंड्स इस प्लान की। अभी बात करते हैं इस प्लान के टोटल डोर विंडो के साइजेस के बारे में। आप यहाँ पे देख सकते हो डोर विंडो इंडेक्स में सारे डोर के विंडो के साइज रीड कर सकते हो इस वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट अभी चलते हैं, बात करेंगे इस House Plan के टोटल कॉलम के साइजेस के बारे में। तो जितने भी एक ब्लैक डॉट्स आपको दिख रहे हैं ये सभी नौ इंचेस बाई नौ इंचेस के कॉलम है। अभी नेक्स्ट बात करते हैं इस House Plan के टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में। अप्रोक्सीमेट 12 लाख से 13 लाख का खर्चा आएगा इस घर को बनाने में। और फ्रेंड्स अभी आप लोग कहीं मत जाइए क्योंकि इस वीडियो का एक इंपॉर्टेंट पार्ट अभी बाकी है। इसी प्लॉट के कुछ और डिजाइन्स मैंने बनाए हुए थे क्लाइंट को जो मैंने दिए थे, वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा ताकि आप लोगों को एक आइडिया मिल जाए कि आप इसी प्लॉट को कितने और तरीके से डिज़ाइन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, मैंने यहाँ पे तीन अलग-अलग टाइप के प्लान और बनाए हुए हैं सेम प्लॉट के, जो कि मैंने क्लाइंट को सेंड किए थे। बट क्लाइंट को वो वाला प्लान ज़्यादा अच्छा लगा उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। कोई बात नहीं, आइए हम इन तीनों प्लान को भी समझते हैं, क्या पता ये इनमें से आपको कोई सा प्लान और ज़्यादा अच्छा लगे। जैसे कि अगर फर्स्ट वाले प्लान की बात की जाए, यहाँ पे देखिए हमने नौ फीट बाई चौदह फीट तीन इंच की पार्किंग का साइज़ रखा हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ पे साढ़े तीन फीट चौड़ा डोर मिलता है एंट्री के लिए। इस डोर से आप जब आप घर में एंट्री करोगे तो यहाँ पे आपको लॉबी मिलेगी। साइज वगैरह फ्रेंड्स आप रीड कर सकते हो, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। यहाँ पे टॉयलेट है, ये बेडरूम यहाँ पे दो बना दिए गए हैं। इस बेडरूम के साथ में अटैच अलमीरा, ये ओटीएस है वेंटिलेशन के लिए इस बेडरूम में और इस किचन में भी। किचन का साइज आप देख सकते हो, साइज अच्छा मिल जाता है हमें। ये स्टोर रूम, ये पूजा घर, ये गेस्ट रूम हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। तो ये वाला प्लान भी आपका थोड़ा सा अच्छा है, जिसमें हमने गेस्ट रूम के लिए एक अलग से सेपरेट डब्ल्यूसी भी बनाई हुई है, अगर किसी को चाहिए हो तो।
नेक्स्ट अभी चलते हैं सेकंड वाले प्लान पे। आप अगर इस प्लान की बात करें कि इसमें क्या बेस्ट आपको मिल जाता है, जैसे कि इसमें लॉबी आपको थोड़ी सी अच्छी मिल जाती है, या फिर अगर किसी को पार्किंग का प्रोविज़न चाहिए, जैसे कि यहाँ पे तेरह फीट नौ इंच का बेडरूम का साइज़ आपको मिल रहा है, बट यहाँ पे आपकी पार्किंग चौदह फीट साढ़े चार इंच की है, तो आप इस बेडरूम को थोड़ा सा एक फीट या डेढ़ फीट छोटा करके अपनी पार्किंग का भी प्रोविज़न यहाँ पे कर सकते हो। कार पार्किंग की मैं बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हो गेस्ट रूम का साइज़ आपको थोड़ा सा अच्छा मिल जाता है, टॉयलेट का साइज़ भी, स्टोर रूम का साइज़ भी आपको अच्छा मिल जाता है, यहाँ पे बेडरूम का साइज़ भी अच्छा है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट चीज़ें इस सेकंड वाले प्लान में और अच्छी मिल जाती हैं। लेकिन अगर और थोड़े से बेटर प्लान की बात की जाए तो देखिए सेम साइज़ मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे वापस से बेडरूम का सेम साइज़ है, पार्किंग भी आप फिर से कार की बढ़ा सकते हो। और देखिए यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज़ आपको मिल जाती है, ये टॉयलेट तो था ही आपका कॉमन, गेस्ट रूम के लिए आपको एक सेपरेट डब्ल्यू सी लेटरिन मिल जाती है। आप चाहो तो इस वॉश बेसिन को हटा के एक सेपरेट टॉयलेट भी यहाँ पे बना सकते हो। और देखिए इस बेडरूम के साथ में आपको अटैच अलमीरा मिल जाती है, ये पूजा स्पेस आपका गेस्ट रूम से रहेगा, पीछे स्टोर ये ओटीएस दिया गया है दोनों में वेंटिलेशन के लिए। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी अच्छे प्लान भी आपको मिल जाते हैं अगर आपको कार पार्किंग का प्रोविज़न चाहिए हो तो, इसलिए मैंने ये प्लान आपको दिखाए हैं। तो फ्रेंड्स आई होप कि अभी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि आप इस बत्तीस फीट पाँच इंच बाई तीस फीट के प्लॉट का three B H K house plan बहुत ही सुंदर तरीके से किस किस आइडिया के साथ में बना सकते हो। फ्रेंड्स ये प्लान आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और साथ ही इस वीडियो को लाइक करके आपके अपने चैनल CIVIL USERS को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.